कटाहल के सब्गी बिल्कुल चिकन की तरह 500 ग्राम कटाहल काट लिया है अच्छे से धोलिया है इसको हम मेरिनेंट करेंगे इसके लिए हम एक चम्मच अद्रक लासुन का पेस्ट डालेंगे थोड़ा सा हल्दी डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा मिक्स मसाला डालेंगे दो चम्मच ड़ी डालेंगे थोड़ा सा तेल डालेंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे इसे अच्छे से हाथों से मिक्स करेंगे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसे ढग के हम दस मिनट के लिए रख देंगे अब सब्जी के लिए हमने प्यास दे लिया है लहसुन, फरी मिर्ची, लाल मिर्ची और ये गरम, खड़े मसाले, इलाईची, लॉंग, दाल चीनी, जीरा अब हम अपने कडाही के तरफ चलते हैं, कडाही गरम हो चुकी है, अब हम इसमें तेल डालेंगे, तेल गरम हो चुका है, इसमें जीरा डालेंगे, लाल मिर्ची डालेंगे, लॉंग, दाल, चीनी, लाची डालेंगे, हरी मिर्ची डालेंगे, लाचिन डालेंगे, कि शेट डालेंगे इसे हमं गोल्डEन ब्राउन होने कर सो लिलेंगे हम अच्य से गोल्डEन ब्रॉण हो चुका आए अब इतिने हम लॉसन अध्रक की अई आलेंगे तोody चा जादा देना है कि एहां मिलाख राषण संत चाश दालें रैकर वह लेक Abernda कि रगवानिट मेस्षकर बनें के अबनें के मीन सर्क खवल्दี दालें के मिलीयमों चीन Alison पौंड़ जादना आजाए, हमारे मसाले अच्छे, पे जुन किपेगे, तोल बिल्पिल उपर आपका है, अब आपना कटहल, अब यह अच्छे पिस्टेट प्रप्रट है, तीज आप मिनत मसाले के साथ, भीनेंगे, हमारा कटहल भी अच्छे से जुन किका है, अब इतने हम ग्रेवी के लिए अच्छे से पानी डालेंगे, आप अपने इससाब से कम यह जादा डाल सकते हैं, अब हम इसे ठक देंगे, आठ से नौ मिनत पकाएंगे, क्योंकि हमारा कटहल कच्छा है, उबला हुआ नहीं है, हम देश चेक कर लेते हैं, देखे कि किसना अच्छा हमारा सब्जी पक के त्यार हो गया है, हम मेरी नेट में नमक डाले थे, मसाला भी नहीं डाले थे, अगराय थोड़ा कब होगा, तो हम से रूपर से डाल लेंगे, एक मिनत ऐसे ही से, पुल्ले में पका लेंगे, नमक देखे, एक मिनत हो चुका है, हमारा सब्जी पक चुका है, हम चेक कर लेते हैं, देखिए हमारा सब्जी बिल्किल त्यार है, अब हम जाइसको बंद कर देंगे, देखिए हमारा बिल्कुल चिकन के जैसे सब्जी त्यार हो गया है, कटहल का, आभी खाईए, बनाईए, इंज्वाई कीजिए, जाते जाते सस्क्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, सेर कीजिए, तब तक के लिए बाई बाई मिलते हैं दूसरे वीडियो में,